गुड मॉर्निंग फ्रेंड, कैसे हैं आप? I hope आप सब अपने घरों में बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोगों को बाल हैंगिंग टोकरी नए तरीके से तैयार करना बताऊंगी। तो मल्टीपर प्लांट जो होते हैं उनको बाल हैंगिंग में लगाएंगे तो आपकी जगह भी कम जाएगी और प्लांट भी बहुत खूबसूरत लगेंगे, आपकी टोकरियाँ भी बहुत अच्छी लगेंगी, बाल हैंगिंग प्लांटर भी बहुत खूबसूरत लगेंगे। तो आप देखिए ये मेरी बाल हैंगिंग टोकरी हैं और देखिए एक प्लांटर में तीन प्लांट लगे हुए हैं। ये लाल बादशाह है और वॉल्विंग ज्यू है और ये मनी प्लांट है। बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहा है, बहुत ही ज़्यादा अच्छे से मेरे प्लांट चल रहे हैं। और ये इसका मुझे नाम नहीं याद आ रहा है, ये शायद स्पाइडर प्लांट से ही बिलोंग करता है। तो आप इस प्लांट को और स्पाइडर प्लांट को भी बहुत अच्छे तरीके से लगा सकते हैं। उसके साथ मैच करके आप जैसे कोलियस लगा दें या जैसे मैंने ये वॉन्डरिंग जू लगाया हुआ है, आप इस तरीके से दो तीन प्लांट लगा सकते हैं। इनकी एरियल रूट बहुत ज़्यादा नहीं होती हैं और ये एक एक टोकरी में दो तीन प्लांट लगाएंगे ना जब आप मैच करके तो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। और इन टोकरियों को लग, तैयार किए हुए लगभग मुझे पंद्रह से बीस दिन हो गए हैं और प्लांट मेरे बहुत अच्छे से सर्वाइव भी करने लगे हैं। देखिए ये मैंने इसमें एक टर्टल टर्टल वाइन की कटिंग डाली है और ये तीन कटिंग मैंने चैन प्लांट की लगाई हैं। तो देखिए कितने अच्छे से चल रही हैं। तो ऐसे आप लोग एक एक प्लांटर में दो तीन प्लांट लगाएंगे तो बहुत खूबसूरत लगेंगे और जगह भी कम लेंगे। इनकी जो सॉइल मिक्सर तैयार करनी है वो आप लोगों को बहुत ही थोड़ी सी मिट्टी लेनी है, गार्डन सॉइल, उसमें आप लोगों को सूखी पत्तियाँ और वर्मी कंपोस्ट अच्छे से मिला लेनी है और कोकोपीट ज़रूर मिलानी है। और चाहें तो आप नीचे गत्ते या न्यूज़पेपर को आप बिछा सकते हैं, जिससे आपकी टोकरियाँ बहुत लाइट वेट में बनेंगी, जिससे टांगने में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। इसमें देखिए ये मैंने टेंगल हार्ट और वॉन्डरिंग जू लगाया है, बहुत ही प्यारा ये लगता है। शायद इतना फ़ोटो में आप लोगों को अच्छे से नहीं दिख रहा होगा, लेकिन सामने से बहुत ही प्यारा प्लांट लगता है। आप जेट प्लांट को भी वॉल हैंगिंग में लगा सकते हैं। जेट प्लांट के साथ आप चाहें तो टर्टल वाइन, वॉल्विंग जू भी लगा सकते हैं, या चाहें तो आप और भी प्लांट लगा सकते हैं, मनी प्लांट भी लगा सकते हैं, लाल बादशाह भी कॉम्बिनेशन करके आप प्लांट को लगाएं। देखिए टोकरी मेरी कितनी प्यारी लग रही है और बहुत ही लाइट वेट में तैयार है, तो इसको हैंग करने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ऐसे बहुत ढेर सारे पौधे हैं जिन्हें मैं आपके साथ अभी आगे शेयर करूंगी कि आप लोग वॉल हैंगिंग में लगा सकते हैं। और अभी से ही टोकरियां तैयार करना शुरू कर दीजिए तो आगे पूरे समर में आपकी टोकरियां बहुत अच्छी रहेंगी। तो आप कोलियस की भी कोई वैरायटी लगा सकते हैं बाल हैंगिंग में, एक दो तीन तरीके के कोलियस लगाते हैं छोटे छोटे, बहुत अच्छे से चलेंगे। उसके बाद आता है ये सिंगोनियम का प्लांट। सिंगोनियम की भी आप दो तीन वैरायटी एक साथ एक टोकरी में लगाएंगे ना तो बहुत ही प्यारी लगेगी। तो ये सिंगोनियम का प्लांट भी आप वॉल Hanging basket में लगा सकते हैं। उसके बाद आता है ये स्नैक प्लांट की ड्रॉप वेराइटी सेंसवीरिया जिसको बोलते हैं तो आप इसे भी लगा सकते हैं। सेंस, ये देखिए मेरे पास बाल हैंगिंग की बास्केट खाली नहीं थी तो मैंने इन्हें छोटे छोटे प्लांटर में लगा दिया है। उसके बाद आता है ये रियो का प्लांट। तो रियो को प्लांट को भी आप बाल हैंगिंग में लगाते हैं ना तो बहुत प्यारा लगेगा। सिर्फ मैंने एक ट्वेंटी रुपीज़ का प्लांट ख़रीदा था, आज लगभग इसके पच्चीस से तीस प्लांट मेरे पास रेडी हो चुके हैं और बहुत ही छोटे छोटे प्लांटर में ये लगा हुआ है। इसके बाद आता है सिंगो स्वीट पोटैटो वाइन। इसको देखिए मैंने प्लास्टिक के बेकार डब्बे में काट के और लगा दिया है। इसकी दोनों वैरायटी जब आप एक साथ लगाएंगे, ग्रीन वाली नियॉन कलर की जो आती है और ये डार्क जो ब्राउन या पर्पल बोले, तो इनको मैच करके जब आप लगाएंगे ना तो बहुत ही प्यारी लगेगी। देखिए कितनी छोटी सी बेकार बॉटल को मैंने काटा हुआ है और उनमें मैंने टर्टल वाइन लगाई हुई है। तो इसको भी आप वॉल हैंगिंग में लगा सकते हैं। अगर वॉल हैंगिंग टोकरी आपके पास नहीं है तो आप ऐसे बेकार जो बॉटलें वॉटलें होती हैं आपके पास डब्बे, तो उनको हैंग करके और उनमें लगा सकते हैं। इनको मैंने सब प्रून कर दिया था क्योंकि विंटर में डोरमेंसी में जाते हैं और अब इसमें नई ग्रोथ शुरू हो गई है। ये है टल्टल टेंगल हार्ट की कटिंग। इसके बाद आता है ये पर्पल हार्ट का। ये देखिए एक सिंगोनियम मेरा यहाँ भी लगा हुआ है। तो सिंगोनियम के भी प्लांट मेरे पास लगभग चार से पाँच रेडी हैं और कई अलग अलग वैरायटी भी मेरे पास इनकी हैं। उसके बाद आता है ये पर्पल हार्ट का प्लांट। इसको भी आप बाल हैंगिंग में लगा सकते हैं, ये भी बहुत खूबसूरत लगता है। ज़रूरी नहीं कि आप प्लांटर ही ख़रीदें, वाल हैंगिंग प्लांटर ही ख़रीदें, क्योंकि वो थोड़ा कॉस्टली पड़ते हैं। तो आप बेकार बॉटल आपके घर में होंगी, बेकार डब्बे होंगे, बेकार टोकरियाँ होंगी, तो आप उनमें छेद करके उसमें मिट्टी फिल करके और आप अच्छे से इन प्लांट को लगा सकते हैं। ये है देखिए बेबी सनरोज़ का प्लांट। इनकी मैंने कटिंग ही लगाई थी और इसके भी लगभग पाँच से छः प्लांट मेरे पास तैयार हो चुके हैं। देखिए ये कुछ कटिंग मैंने अभी आठ दिन पहले ही लगाई थी, तो एक कटिंग मेरी नहीं सक्सेस हुई है, तीन कटिंग मेरी सक्सेस हो गई हैं। ये इसका मदर प्लांट है, इसी से मैंने सारे प्लांट तैयार किए हैं। तो ये भी बाल हैंगिंग में बहुत खूबसूरत लगता है, जब पूरा बिखर नीचे लटकता है ना और इसमें छोटे छोटे फ्लावर्स खिलते हैं तो बहुत प्यारा लगता है। ये देखिए छोटे से कुल्हड़ में मैंने लगभग चार प्लांट लगा रखे हैं। ये टर्टल वाइन है, लाल बादशाह है, उसके बाद ये वॉन्डरिंग ज्यू है, एक ये मनी प्लांट है। तो इनकी जो एरियल रूट होती हैं वो बहुत नीचे तक नहीं जाती हैं। इनको आप सालों साल छोटे से छोटे प्लांटर में लगा कर रख सकते हैं और जब लगे आपको कि रूट बाउंड हो गया है, उसके बाद इनकी रूट को आप प्रून करके फिर से फिल मिट्टी फिल करके और आप प्लांटर को शिफ्ट कर दीजिए। ये देखिए मैंने पर्पल पर्स पर्सलेन की कटिंग लगाई थी पीले कलर की, और ये देखिए एक सिंगोनियम की मैं छोटी वैरायटी लेके आई थी, तो अभी ये अच्छे से नहीं ग्रोथ हुई, लेकिन मैंने इसको भी लगा दिया। देखिए छोटी सी बॉटल में मैंने ये पर्पल हार्ट लगा रखा है, उसको लगे हुए कम से कम छः महीने हो गए हैं और बहुत अच्छे से चल रहा है। ये देखिए वॉल्विंग ज्यू और टेंगल हार्ट एक में लगा है। ये देखिए चैन प्लांट फिर से लगा हुआ है। तो ऐसे मैंने एक एक प्लांट से बहुत ढेर सारे प्लांटर तैयार कर लिए हैं अपने। अभी वाल हैंगिंग टोकरी में लगाने के लिए ये कॉस्मोस या जिसको अंग्रेजी घास बोलते हैं, इसको भी लगा सकते हैं। उसके बाद ये रेन लिली के छोटे छोटे बल्ब में छोटी वाली रेन लिली है तो इसको भी आप बाल हैंगिंग टोकरी में लगाएँगे ना तो बहुत प्यारी लगेगी। देखिए, अंग्रेजी घास में फ्लावर्स भी खिलने शुरू हो गए हैं। एक ये रियो की दूसरी वैरायटी है तो इसको भी आप वाल हैंगिंग, इसको भी आप बाल हैंगिंग में लगा सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। देखिए, इसमें भी मेरे तीन प्लांट लगे हुए हैं। ये है अजवाइन का प्लांट, इसको भी आप वाल हैंगिंग में लगा सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है और इसकी पकौड़ियाँ भी बनती हैं, खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। तो ऐसे मैंने एक प्लांटर में दो दो तीन तीन प्लांट लगा रखे हैं। उसके बाद आता है ये मैक्सिकन पिटोनिया, ये ड्रॉप वेराइटी है, इसके तीन कलर आते हैं। एक टाल वेराइटी होती है, जो ये ड्रॉप वेराइटी होती है, आप इसको बाल हैंगिंग में लगा सकते हैं। उसके बाद आता है चैन प्लांट। चैन प्लांट के तो मेरे पास बहुत सारे प्लांटर तैयार कर लिए हैं मैंने। देखिए ये ऐसे बेबीज़ निकालता है तो आप इनको यहाँ से कट कर लें और इनकी थोड़ी सी नीचे की डंडी को आप मिट्टी में दबा दें, सिर्फ दबा दें, बस पानी इसको कम देना है और बहुत अच्छे से चलता है। ये बहुत खूबसूरत प्लांट लगता है। उसके बाद आता है ये अल्टरनेथ्रा का प्लांट। इसका मदर प्लांट मेरे पास नीचे बालकनी में है, उसी की मैंने ये कटिंग लगाई थी और आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। इसमें दो तीन कलर हैं और ये छोटे से बेकार रसगुल्ले के डब्बे में ही लगा हुआ है और बहुत अच्छे से ये चल गया है। तो इसको भी आप वॉल Hanging basket में लगा सकते हैं। देखिए ये मेरी अंग्रेजी घास अब अच्छे से ग्रोथ पे आई है, मुझे इसकी नई नई टोकरियाँ तैयार करनी है। ये उसके बाद आता है रजनीगंधा का पौधा। तो इसमें भी बल्ब होते हैं, बहुत एरियल रोड इसकी गहरी नहीं जाती हैं, तो आप रजनीगंधा को भी बाल हैंगिंग टोकरी में लगा सकते हैं। जब इसमें से रनर्स निकलते हैं फ्लावर वाले और उसमें फ्लावर खिलता है तो बहुत खूबसूरत टोकरियाँ लगती हैं। और देखिए फिर से ये कितनी छोटी सी स्पेस में दो प्लांटर मैंने लगाए हैं। बॉटल तो लंबी है लेकिन नीचे का स्पेस जो है वो बहुत कम है। इसमें मैंने टेंगल हार्ट और चैन प्लांट लगाया हुआ है और ये भी बहुत अच्छे से ग्रोथ करने लगा है। तो जो भी सूखी साखी पत्तियाँ आप लोग देखें अपने प्लांट में तो वो ज़रूर निकाल दें, जिससे पौधा साफ़ सुथरा लगता है और देखने में भी अच्छा लगता है। देखिए ये एक चैन प्लांट मैंने लगाया था, ये भी देखिए बेकार बॉटल में लगा है। ये टेंगल हार्ट लगभग डेढ़ साल से मेरी लगी है तो अभी ग्रोथ नहीं कर रही, इसको मुझे सही करना है। ऐसे बहुत सारे पौधे हैं जिन्हें आप लगा सकते हैं। मैं बीच में आप लोग को ये भी दिखाऊंगी कि मैंने गुलहड़ की कटाई छटाई की थी तो उसकी कुछ कटिंग मैंने पानी में डाल दी थी। देखिए इनमें रूट बन गई हैं। तो आप लोग कोई भी कटिंग लें तो अपनी पानी में डाल दें तो ये बहुत अच्छे से चल जाती हैं। उसके बाद आप इन्हें गमले में शिफ्ट कर सकते हैं। उसके बाद देखिए ये जो हाइब्रिड बिनका आता है, विनका को भी आप वॉल हैंगिंग टोकरी में लगा सकते हैं। दो तीन कलर में मिक्स करके लगाएं तो बहुत अच्छी टोकरी लगेगी।
मेरे पास टोकरियाँ नहीं थी तो मैंने इन्हें छोटे छोटे प्लांटर में लगा दिया है, पॉट में लगाया हुआ है और बहुत अच्छे से मेरे सादे सारे पौधे चल रहे हैं। ये देखिए पिछले साल का मेरा पर्सलिन लगा हुआ है, कलर तो मुझे नहीं याद है, लेकिन पर्सलिन और पोर्चुलका दोनों लगे हुए हैं और बहुत अच्छे से चल रहे हैं। आप लोग ध्यान दीजिएगा, ऐसे कीड़े अभी पर्सलिन पोर्चुलका पे बहुत अटैक कर रहे हैं, तो आप नीम ऑयल का स्प्रे ज़रूर करते रहें और एक बार अपने प्लांट को ज़रूर चेक करें, क्योंकि मैंने इस प्लांट को रख दिया था, मैंने ध्यान नहीं दिया, इसमें कुछ कीड़े लग गए हैं। एक तो दिखे तो तुरंत हाथ से निकाल दें, अगर ज़्यादा हो गए हैं तो प्लीज़ आप लोग नीम ऑयल का ज़रूर स्प्रे करें, वरना ये कीड़े बहुत बढ़ जाते हैं जब मिलीबग्स, तो हटाना मुश्किल हो जाता है इनको। तो आप नीम ऑयल और फंगिसाइड पाउडर, साफ पाउडर थोड़ा सा लें, उसमें थोड़ा सा सर्फ मिला के अच्छे से सेक करके और अपने प्लांटर पे सप्ताह में एक बार स्प्रे ज़रूर करें, आपका प्लांट भी हेल्दी हो जाएगा और जितने कीड़े हैं, ये इंसेक्ट जितने भी हैं, ये सब हट जाएँगे। उसके बाद आता है जेड प्लांट। जेड प्लांट के तो मैंने इतने सारे प्लांट बना लिए हैं कि क्या ही मैं बताऊँ, लगभग तीस से पैंतीस प्लांट मेरे पास तैयार हो चुके हैं। सिर्फ मैंने एक फिफ्टी रुपीज़ का प्लांट ख़रीदा था, जिससे मैंने बहुत सारे बना लिए हैं। टेंगल हार्ट भी मेरे पास बहुत तैयार हैं और जेट प्लांट को लगाना बहुत ही ईजी है। अभी भी आप इसको लगा सकते हैं, इसका ग्रोइंग पीरियड चल रहा है, तो आप इसकी ऐसे कटिंग छोटी सी लें और नॉट ऊपर से और इसके नीचे की पत्तियाँ हटा के मिट्टी में दबा दें, बहुत अच्छे से आपका प्लांटर प्लांट तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे मेरे जो कटिंग से लगे हुए हैं, जो अभी जल्दी में मैंने कुछ ग्रो किए हैं, वो मैंने सेट के नीचे रख रखे हैं। उसके बाद आता है ये पेनीवर्थ या चाइनीज़ मनी प्लांट, इसको भी आप बाल हैंगिंग में लगा सकते हैं, लेकिन जब आप बाल हैंगिंग में लगाएं तो उसमें आपको छेद नहीं करना है, ड्रेनेज हॉल नहीं बनाना है, क्योंकि इसको थोड़ी लेगी सी मिट्टी चाहिए रहती है, तो उसमें छेद ना बनाएं, इसको थोड़ी कीचड़ वाली मिट्टी चाहिए रहती है। ये देखिए एक मैं प्लांट लेके आई थी, मुझे इसका नाम नहीं पता है, मैं कटिंग लेके आई थी, मैंने इसको ग्रो तो कर दिया है, कटिंग को लगा दिया है, कल रात में मैंने इसको लगाया था। तो अब देखते हैं चलती हैं कि नहीं। इसमें भी जैसे मनी प्लांट में हर जगह पे जड़ें बनती हैं, वैसे इसमें भी हर जगह पे इसकी जड़ें बनी हुई हैं। तो मैंने लगा तो दिया है, ये भी वाल हैंगिंग में बहुत अच्छा लगता है। मैंने इसको कई जगह लगा देखा तो मैं वहीं से डंडी इसकी तोड़ के लाई थी। अब देखते हैं ये चलता है कि नहीं। इसकी मैंने जो नीचे की डंडियाँ निकाली थी, मैंने उन्हें भी लगा दिया है, कटिंग मिट्टी में दबा दी है। देखते हैं कि इसका क्या रिजल्ट रहता है आगे। देखिए ये मैंने एक बेबी सनरोज़ की कटिंग लगाई है और मनी प्लांट की कटिंग लगाई है, और जो ये नीचे की डंडियाँ टूटी थी वो भी मिट्टी में लगा दी हैं। देखते हैं इसका क्या रिजल्ट रहता है आगे, आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो I hope मेरा वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। अगर थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे चैनल को। मिलती हूँ अगली नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।